Welcome to Chart Traders. आज हम इस वीडियो में सिंबल टोकन मैपिंग देखेंगे using script master file. Last video में हमने finvasia Shoonya API में सिंबल टोकन मैपिंग देखा था यूजिंग सर्च स्क्रिप्ट फंक्शन। ठीक है, सो आज हम इस वीडियो में सिंबल टोकन मैपिंग देखेंगे using script master file. So मैंने ये Finvasia की शून्य API का पेज ओपन किया है गिटहब पे। तो हमने लास्ट वीडियो में ये सर्च स्क्रिप्ट एक्सप्लोर किया था। तो अब हम क्या करेंगे, ये जो फाइल है ओके, जिसमें सारे token N S C, C, C D S, B S C, N F O सारे टोकन ये फाइल में होते हैं। और आप यहाँ पे देख सकते हो मैंने ये फाइल भी ओपन की है। तो यहाँ पे ये कौन कौन से इंस्ट्रूमेंट है, एक्सचेंज है, टोकन है, लॉट साइज है, सिंबल है, ट्रेडिंग सिंबल है, इंस्ट्रूमेंट है और टिक साइज है। ओके, सो ये एन एस सी का पूरा देता है। सेम वे आप यहाँ पे देख सकते हो जो मैंने एन एफ ओ की फाइल डाउनलोड की है। ठीक है, सो यहाँ पे स्ट्राइक भी है, ऑप्शन टाइप है, कॉल है, पुट है, क्या स्ट्राइक प्राइस है, टिक साइज है। ठीक है, सो हम क्या करेंगे, पहले हम वही जो हमारी जो अब तक की हैबिट है, मैंने यहाँ पे एक सारे क्रेडेंशियल स्टोर किए, मैंने एक फंक्शन बनाया है इनिशियलाइज सिंबल टोकन मैप। ठीक है, तो ये यहाँ पे आप देख सकते हो ये लिंक पे N S C symbol file download करेगा और वो token D L dot token D F में स्टोर करेगा। लॉगिन की फाइल में एक वेरिएबल है टोकन डी एफ, जिसमें एन एस सी के सारे टोकन स्टोर होंगे। और यहाँ पे मैंने एक और वेरिएबल डिफाइन किया है लॉगिन डॉट पी वाई में एन टोकन डी एफ। ठीक है, जहाँ पे क्या है सारे एन एफ ओ के सिंबल स्टोर होंगे। फिर आप यहाँ पे देख सकते हो गेट टोकन इन्फो। ठीक है, सो मैंने यहाँ पे आ, पहले फिल्टर किया है इंस्ट्रूमेंट टाइप से कि इक्विटी है क्या इंडेक्स है। ठीक है, आप यहाँ पे देख सकते हो जो एन एस सी की जो फाइल है जिसमें इंस्ट्रूमेंट जिसमें इंस्ट्रूमेंट है। ओके, तो आप यहाँ पे देख सकते हो इंडेक्स है। ओके, यहाँ पे भी इंडेक्स है, मीन्स निफ्टी फिफ्टी और निफ्टी बैंक का और इंडिया विक्स का, आ, फिर फिर निफ्टी का वो स्पॉट प्राइस है। ठीक है, और बाकी के सारे इक्विटी है जिसमें लिखा है इक्यू, आप यहाँ पे देख सकते हो। ओके, सो ये फाइल हम क्या करेंगे, प्रोसेस करेंगे किससे, इंस्ट्रूमेंट से। ठीक है, और अपने जो टोकन है, अपने जो सिंबल है उससे। सो सिंबल क्या है, निफ्टी फिफ्टी है, निफ्टी बैंक है स्मॉल में। ठीक है, अगर किसी भी स्टॉक को जिल कैपिटल में है। ठीक है, अगर आप ट्रेडिंग सिंबल से फिल्टर करेंगे तो जिल डैश इक्यू। ठीक है, सो आप सर्च भी कर सकते हो जो हमने लास्ट वीडियो में किया था। तो मैंने यहाँ पे फिल्टर किया, आप देख सकते हो इक्यू है, तो मैंने फिल्टर किया है एक्सचेंज, इंस्ट्रूमेंट नेम और इंस्ट्रूमेंट टाइप से, दोनों में। ठीक है, जो भी फर्स्ट वैल्यू आ गई वो रिटर्न करेगा टोकन में। ठीक है, तो मैंने यहाँ पे आप देख सकते हो पहले निफ्टी बैंक पास किया है, एनएससी और इंडेक्स, तो मुझे उसका टोकन मिलेगा। सेम वे मैंने एक्सिस बैंक पास किया है, एनएससी और इक्यू। ओके, सो उसका मुझे टोकन रिटर्न करेगा। तो लेट्स रन, यहाँ तक हम रन करते हैं एक बार पूरा।
ओके, तो आप यहाँ पे देख सकते हो ये मुझे निफ्टी बैंक का टोकन मिला twenty six thousand zero zero nine और एक्सिस बैंक इक्विटी का five nine double zero. Okay, तो मैंने यहाँ पे कौन सा फंक्शन कॉल किया है, गेट टोकन इन्फो। अब हम एनएफओ का मैंने अलग से एक फंक्शन बनाया है, ठीक है, एनएफओ का, जिसमें आप देख सकते हो अगर हम इंस्ट्रूमेंट से फिल्टर करते हैं, इंस्ट्रूमेंट टाइप से, ठीक है, तो आप यहाँ पे देखो ये फाइल में, ठीक है, ये आप देख सकते हो यहाँ पे, ओके, इंस्ट्रूमेंट कौन सा है, O P T S T K, that is option stock option index. आप यहाँ पे देख सकते हो मैंने मेंशन किया है फोर कैटेगरी, ठीक है, option stock, option index, future stock, future index. So ये दो फ्यूचर के लिए है और ये दो ऑप्शन के लिए, ठीक है। सो यहाँ पे हम क्या पास कर रहे हैं, for example ZIL, NFO, option stock, कौन सी स्ट्राइक प्राइस है, कॉल और पुट। सेम वे मैं यहाँ पे इंडेक्स पास कर रहा हूँ बैंक निफ्टी। अगर आपको आ, अगर ये सिंबल आपको देखना है तो आप यहाँ से एक बार फैच करके देख सकते हैं, ठीक है। बैंक निफ्टी यहाँ पे आप सर्च कर सकते हो, ठीक है। सो यहाँ पे मैंने सर्च किया बैंक निफ्टी, ठीक है। सो ये सारे कॉल है, लेकिन हमें सिर्फ ये हमने यहाँ से फिल्टर किया है, ओके, ये सिंबल से। सो हमें सारे बैंक निफ्टी पे जितने भी है वो सारे मिल जाएंगे। अब यहाँ पे देखो मैंने फर्दर प्रोसेस किससे किया है, फोर्टीन थाउजेंड और पुट से, ठीक है। और मैं पहली जो पुट आएगी वो मैं फैच करूँगा, ओके। यहाँ पे हमने एक्सपायरी से फिल्टर नहीं किया, आप ऐड कर सकते हो एक्सपायरी भी। सेम वे मैंने यहाँ पे फ्यूचर को प्रोसेस किया है, ओके, जिल का फ्यूचर, एनएफओ और फ्यूचर स्टॉक। अगर बैंक निफ्टी फ्यूचर का चाहिए तो यहाँ पे आप क्या लिखेंगे, फ्यूचर इंडेक्स। तो ये फंक्शन मैंने यहाँ पे क्रिएट किए, सेम कोड है, सिर्फ यहाँ पे माइनर चेंज है, हमने स्ट्राइक ऐड किया है, ऑप्शन टाइप ऐड किया है दो, ठीक है, किसके लिए, ऑप्शन के लिए। फ्यूचर में एज इट इज रहेगा, कोई चेंज नहीं, सिर्फ ये आपका इंस्ट्रूमेंट टाइप चेंज होगा, फ्यूचर स्टॉक, ठीक है। सो इसको पूरा कोड को हम रन करते हैं, आप यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है, ये झील फ्यूचर, तो आप यहाँ पे देख सकते हो, ओके, 295 का कॉल है झील का, 29 सितंबर एक्सपायरी का। बैंक निफ्टी का आप देख सकते हो 24 नवंबर 2022 का, उसको आप चेंज कर सकते हो, ठीक है। मैंने यहाँ पे क्या लिखा है, अभी 40,000 लिखा है, ठीक है, मैंने एक्सपायरी नहीं लिखा, तो जो भी फर्स्ट आएगा वो फिल्टर करेगा, आप ऐड कर सकते हो फिल्टर, ठीक है। सेम वे आप यहाँ पे देख सकते हो फ्यूचर, झील फ्यूचर और बैंक निफ्टी फ्यूचर। तो आप इसको प्रोसेस कर सकते हो, इसको वापस फिल्टर कर सकते हो एक्सपायरी से, ओके। ये, ये, ये फॉर्मेट में आपको एक्सपायरी देना है, लास्ट आर्ग्यूमेंट, और वापस उसको आप, आप फिल्टर कर सकते हो। सो ये सिंपल वीडियो था जहाँ पे हमने सिंबल टोकन मैपिंग देखा using script master file. If you like my video, subscribe to my channel and share with others. Thank you.